बॉलीवुड इंडस्ट्री के बड़े म्यूजिक कंपोजर, सिंगर और जिन्होंने म्यूजिक इंडस्ट्री को बहुत आगे पहुंचाया है, ए आर रहमान, उनकी बेटी खातीजा ने सगाई कर ली है। ए आर रहमान की बेटी खुद भी म्यूजिक की दुनिया में ही अपना नाम बना रही है। उन्होंने कई सारे गाने बनाए हैं और कुछ गानों के लिए उन्हें अवार्ड्स भी मिले हैं। इसी बीच खातीजा ने अब सगाई कर ली है और इसकी जानकारी खुद खातीजा ने दी है कि उन्होंने किससे सगाई करी है और उनके पति क्या करते हैं। खातीजा ने अपने Instagram पर एक पोस्ट शेयर की है जिसमें उन्होंने अपने होने वाले शौहर की फोटो शेयर की है और खुद की भी सगाई के दिन वाली फोटो शेयर की है। खातीजा ने पिंक कलर का ड्रेस पहना है और वैसा ही मैचिंग मास्क पहना है। हम सब जानते हैं कि खातीजा ने आज तक अपना चेहरा नहीं दिखाया है। हालांकि हिजाब पहनने के कारण वो ट्रोल भी हुई है। इनफैक्ट एक बार तो एक लेखिका ने ये भी कहा था, जब पढ़े लिखे लोगों को मैं बुरखे में देखती हूँ तो मुझे दुख होता है। और इस पर खातीजा ने इस लेखिका को जवाब भी दिया था कि अगर आपको मुझे इन कपड़ों में देखकर घुटन होती है तो जाइए और शुद्ध हवा खाइए, मुझे अपने कपड़ों में बिल्कुल घुटन नहीं होती, बल्कि मुझे इसका गर्व है। इस तरीके से खातीजा ने तब अपनी बात रखी थी और अब खातीजा ने अपने एंगेजमेंट की बात अनाउंस की है। उन्होंने कहा है कि उनतीस दिसंबर को उन्होंने रियाजुद्दीन शेख मोहम्मद से शादी कर ली है, जो कि एक बिजनेसमैन होने के साथ-साथ एक साउंड इंजीनियर भी है। और ये सगाई उन्होंने उनतीस दिसंबर को इसलिए की है क्योंकि उसी दिन उनका बर्थडे है और बर्थडे के दिन ही उन्होंने अपनी जिंदगी की इस नई शुरुआत की पहल कर ली है। उन्होंने कहा कि सगाई का एक छोटा सा समारोह रखा गया जिसमें फैमिली और कुछ खास दोस्त शामिल हुए। तो कुछ इस तरीके से ए आर रहमान की बेटी खातीजा ने सगाई कर ली है। कहा जाता है कि आमिर khan की जो film आई थी सीक्रेट सुपरस्टार, वो कुछ कुछ खातीजा के किरदार पर ही बेस्ड है। हालांकि एक डिफरेंस जरूर है कि सीक्रेट सुपरस्टार में लड़की को गाना गाने के लिए मनाई थी, वो चुपके चुपके गाती थी। यहाँ पर खातीजा को ए आर रहमान गाना गाने के लिए बिल्कुल मना नहीं करते हैं। हालांकि खातीजा की खुद की चॉइस है कि वो बुर्का पहनकर ही गाने गाए।